हेलो दोस्तों, welcome to maths Masala. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Exercise 2.3 का क्वेश्चन नंबर 2 और 3, यानी कि ये दो क्वेश्चन आज की वीडियो में ख़त्म हो जाएगा। पहला क्वेश्चन आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैं, मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप जाकर देख लेना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 2 को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है x माइनस ए, तो हमें करना क्या है आप देख लीजिए। यहाँ पे हमें कहता है कि इस समीकरण को x माइनस ए से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। तो शेषफल ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, x का पहले मान निकाल लेते हैं। तो x का मान कैसे निकालेंगे, x माइनस ए, जो कि हमको पता है कि x माइनस ए किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर है। तो x बराबर माइनस ए का पक्षांतर होगा तो यहाँ मिल जाएगा हमको a, यानी कि x का मान हमें a मिल गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम लोग लिखेंगे समीकरण में x का मान रखने पर, तो समीकरण में x का मान रखिए। समीकरण है हमारा x cube minus a x square plus छः एक्स माइनस ए। तो चलिए जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ हम लोग a का मान रख के देख लेते हैं। तो x का मान यहाँ पे हो जाएगा a क्यूब माइनस ए यहाँ पहले से ही है, तो a गुणे x का मान हो जाएगा यहाँ पे a, ए स्क्वायर प्लस छः गुणे a माइनस ए। तो a क्यूब यानी कि यहाँ पे a क्यूब ही रहेगा, उसके बाद माइनस ए क्यूब और एक ए का जब गुणा होगा तो यहाँ भी ए क्यूब हो जाएगा, प्लस छः ए और माइनस ए ये आपका हो जाएगा। तो ए क्यूब प्लस ये कट गया, छः में से एक घटाएंगे तो हमारे पास बचेगा पाँच ए। अब ये पाँच ए क्या है, ये हमारा है शेषफल। शेषफल हमको कितना मिलेगा, पाँच ए मिलेगा और यही हमारा हो जाएगा आंसर। तीसरा क्वेश्चन कहता है जांच कीजिए कि सात प्लस तीन एक्स यानी कि ये तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं। देखिए गुणनखंड कब होगा, जब यदि x का मान हम निकालेंगे और उस मान से यदि ये अंक पूरा पूरा कट गया तो इसका मतलब क्या होगा कि ये जो समीकरण है वो इस समीकरण का एक गुणनखंड होगा। तो चलिए हम लगा के देख लेते हैं। सात प्लस तीन एक्स, तो हमको पता है कि यहाँ भी हमको शून्य निकालना होगा, तो बराबर जीरो हम लोग लगा देते हैं। सात का पक्षांतर करेंगे तो हमको मिल जाएगा तीन एक्स बराबर सात।
X बराबर यहाँ पे आपका माइनस सात हो जाएगा, तो माइनस सात बटा तीन का पक्षांतर करेंगे तो यहाँ हो जाएगा तीन, तो x का मान हमको मिल गया माइनस सात बटा तीन। अब यही हम लोग समीकरण में रख के देख लेते हैं। तो समीकरण में x का मान रखने पर, तो समीकरण में हम लोग x का मान रखेंगे तो समीकरण है हमारा तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स। अब यहाँ पे x का मान लिखेंगे तीन गुणे x का मान हमको मिला है माइनस सात बटा तीन और इसका यहाँ पे हो जाएगा क्यूब, क्यूब है ना, तो क्यूब कर देंगे। अब क्या है, प्लस सात और गुणे x का मान कितना है माइनस सात बटा तीन। तो अब क्या होगा, यहाँ पे लिखेंगे तीन गुणे माइनस सात का क्यूब, तो यानी कि माइनस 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 प्लस और प्लस माइनस माइनस सात सते उनचास, उनचास सते होता है थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, यानी कि तीन सौ तिरालीस और बटा तीन का घात करेंगे तो हमको मिलेगा सत्ताईस, प्लस माइनस माइनस सात सते उनचास हो जाएगा और बटा यहाँ पे हो जाएगा तीन। अब इन संख्याओं को हम देखिए ये कटता है तो हम इसको काट देंगे, तीन एकम तीन और तीन नवा सत्ताईस होता है। चलिए अब इसको हल करके देखते हैं। तो नौ और तीन का जब लासा निकालेंगे तो हमको मिलेगा नौ, और यहाँ पे आपका माइनस तीन सौ तैंतालीस पहले से ही था तो हम लिख देंगे माइनस तीन तिहाई नौ होता है, तो उनचास को भी हम लोग तीन से गुणा कर लेंगे तो आपका हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस और चार तीन बारह तेरह चौदह एक सौ सैंतालीस। तो अब क्या करेंगे, इन दोनों संख्याओं को माइनस माइनस प्लस होता है तो इन दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे। तो जोड़िए, सात तीन होता है दस, चार चार आठ और एक हासिल नौ, और तीन और एक होता है चार, और माइनस लगा है तो माइनस लगा देंगे बटा नौ। तो ये जो आया यही आपका हो जाएगा शेषफल। तो हम लोग लिखेंगे शेषफल बराबर माइनस चार सौ नब्बे बटा नौ। अच्छा, और क्वेश्चन कहता है कि बताओ ये गुणनखंड है या नहीं, तो जब शेषफल बच गया तो क्या वो संख्या उसे काटेगा? आप खुद बताइए, जब कोई किसी को हम जब किसी संख्या से भाग देते हैं तो यदि शेषफल बच जाता है तो क्या जो दी गई संख्या है वो उस संख्या को काट सकेगी? तो नहीं काट सकेगा। तो हम लोग क्या लिखेंगे, इसका आंसर शेषफल ये नहीं होगा, इसका आंसर होगा कि सात प्लस तीन एक्स कॉमा तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का गुणनखंड नहीं है, नहीं है, ये होगा इसका आंसर। तो साथियों कैसा लगा आपको हमारा वीडियो हमें कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल Maths Masala को सब्सक्राइब करें, क्योंकि class 9th के सभी क्वेश्चन को मैं ऐसे ही फ्री ऑफ कॉस्ट बिना किसी पैसे के आपको इसी चैनल पे ऑनलाइन ट्यूशन द्वारा पढ़ाऊंगा। तो साथियों कमेंट कीजिए, आपको जो कोई भी किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो मैं उसका SOLUTION आपको दे दूंगा। तो आज के लिए साथियों इतना ही, धन्यवाद।